दोस्तों आज की इस वीडियो में आपके लिए लेकर आया हूं आईपीएल की दुनिया के बड़े अपडेट्स। लखनऊ की फ्रेंचाइजी के कोच घोषित हार्दिक पांड्या हुए गिरफ्तार, ऑस्ट्रेलिया की जीत के पीछे आईपीएल जिम्मेदार, आईपीएल नहीं तो क्रिकेट नहीं, हैदराबाद की टीम में बड़ा बदलाव और भी ढेर सारे अपडेट्स आईपीएल से जुड़े हुए आपको बताने वाले हैं। आईपीएल दो हज़ार इक्कीस खत्म हो चुका है और अब आईपीएल दो हज़ार बाईस आने वाला है। आपको कुछ करना नहीं, बस आराम से पूरा वीडियो अंत तक देखना है। दोस्तों हम आपके लिए वीडियोज रोज लाते हैं और ये हमारे आईपीएल अपडेट सीरीज का तीन सौ चौबीसवां वीडियो है। और यदि आप हमारे चैनल का हिस्सा नहीं है तो बिना देर के हुए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। चलिए देखते हैं अपना सबसे पहला अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है आईपीएल की टीम सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से। आपको हमने कल ही बताया था कि किस तरीके से बीसीसीआई चाहते हैं कि वीवीएस लक्ष्मण जो है सो नेशनल क्रिकेट एकेडमी के हेड कोच बन जाएं या हेड बन जाएं, और यदि वह क्रिकेट एकेडमी के हेड बनते हैं तो फिर वह पहले से ही सनराइजर्स हैदराबाद के कोच हैं और उस पद को उन्हें छोड़ना पड़ेगा, जिसकी वजह से हैदराबाद की टीम को आईपीएल के ऑक्शन के पहले बड़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। इसके साथ ही आप समझ सकते हैं कि हैदराबाद की टीम पूरी तरह से बदल सकती है, क्योंकि पहले ही कप्तान को बदलने का इरादा हो ही गया है और अब कोच वगैरह भी बदलेंगे तो साल दो हज़ार बाईस के आईपीएल में आपको सनराइजर्स हैदराबाद की एक नई यूनिट देखने को मिलेगी। चलिए देखते हैं अपना दूसरा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के चैंपियंस टीम ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान एरोन फिंच ने यह खुलासा किया है कि उनका जो बढ़िया प्रदर्शन था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, उसके पीछे आईपीएल का बहुत ही बड़ा हाथ रहा है। असल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी जॉश हैजलवुड जो चेन्नई सुपर किंग्स से खेलते हैं, आईपीएल में उन्होंने आईपीएल में काफी अच्छा प्रदर्शन किया था और उन्होंने अपना अनुभव पूरी टीम के साथ शेयर किया था और उनके अनुभव का बखूबी इस्तेमाल किया ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ियों ने। खास करके गेंदबाजों के लिए काफी मददगार था जॉश हैजलवुड का आईपीएल का एक्सपीरियंस, क्योंकि आईपीएल भी यहीं पर हुआ था दुबई में और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी वहीं पर हुआ था। तो एक तरह से जॉश हैजलवुड काफी अहम भूमिका निभाए हैं ऑस्ट्रेलिया की जीत में, गेंदबाजी से भी और अनुभव से भी। चलिए देखते हैं अपना तीसरा अपडेट। दोस्तों जैसे जैसे आईपीएल का ऑक्शन नजदीक आ रहा है वैसे वैसे आईपीएल की दो नई टीमों की गतिविधियां भी बढ़ गई हैं और धीरे धीरे वह भी अपने यूनिट को तैयार कर रहे हैं। जहां पर खबर आ रही है कि लखनऊ की फ्रेंचाइजी ने गैरी कर्स्टन और आशीष नेहरा को कोचिंग रोल के लिए अप्रोच किया है और ऐसी खबर आ रही है कि गैरी कर्स्टन लखनऊ की टीम के हेड कोच बन सकते हैं। इसके साथ ही आशीष नेहरा लखनऊ की टीम के कंसल्टेंट बन सकते हैं। इनकी जोड़ी ने साल दो हज़ार ग्यारह में भारतीय टीम के लिए वर्ल्ड कप दिलाया था। दोनों से ही लखनऊ की फ्रेंचाइजी बात कर रहे हैं और इसके पहले हमने अहमदाबाद की फ्रेंचाइजी के बारे में आपको बताया था कि वह रवि शास्त्री को कोच बनाना चाहते हैं। चलिए देखते हैं अपना चौथा अपडेट। दोस्तों भारतीय टीम के अब पूर्व कोच बन चुके रवि शास्त्री ने आईपीएल को लेकर फिर से एक बड़ा स्टेटमेंट दिया है और कहा है कि आईपीएल क्रिकेट के सर्वाइवल के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, खास करके भारतीय क्रिकेट का। आईपीएल क्रिकेट के बाकी सारे फॉर्मेट्स को जिंदा रखने के लिए बहुत ही ज्यादा अहम है। आईपीएल पैसों का एक बड़ा सोर्स बन चुका है और जो बाकी सारे फॉर्मेट के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे तो वह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट हो या तो फिर डोमेस्टिक क्रिकेट हो, आईपीएल सभी का ग्रास रूट बन चुका है। आईपीएल में पैसे आते हैं और उसके बाद फिर उसे सभी जगह स्प्रेड किया जाता है। इसीलिए उनके मुताबिक कोई कुछ भी कहे, आईपीएल का एक अलग इंपॉर्टेंस है और भारतीय क्रिकेट के लिए आईपीएल एक बहुत अहम चीज है। यदि आईपीएल नहीं रहता तो क्रिकेट का लेवल भारतीय टीम में इस तरह नहीं रहता और इसकी लोकप्रियता भी कहीं ना कहीं घट चुकी होती। तो आप रवि शास्त्री से कितना ज्यादा सहमत है, हमें नीचे कमेंट में जरूर बताइएगा। वैसे दोस्तों भारत और न्यूजीलैंड का सीरीज आ रहा है और भारत और न्यूजीलैंड के बीच का मुकाबला देखते देखते आप पैसे कमा सकते हैं। स्टार पंटर ऐप पर क्रिकेट के सभी मुकाबले चलेंगे और इन मुकाबलों में आप अपनी फैंटेसी टीम बनाकर खेल सकते हैं। इसमें फैंटेसी टीम बनाना बहुत ही आसान है और यहाँ पर कॉम्पिटिशन भी कम है, जिसकी वजह से आपके जीतने के चांस भी ज्यादा रहते हैं। इन मुकाबलों में पैसे लगाकर पैसे कमा सकते हैं, हर तरह से खेल सकते हैं आप। इसके लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से ऐप को डाउनलोड करें, उसे इंस्टॉल करें और फिर आपको यहां पर रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए ऊपर राइट साइड में इस आइकन पर क्लिक करें और सारे डिटेल्स भर के रजिस्टर कर लें और फिर अपना डिपॉजिट अमाउंट आप ऐड करें। यहां पर क्लिक करके अमाउंट ऐड होते ही आप इन पैसों से अपने मन पसंदीदा गेम खेल सकते हैं। इसमें क्रिकेट के अलावा रमी, कैसीनो, टेबल गेम, अंदर बाहर और भी तरह तरह की वैरायटीज मिलेगी आपको। इसके साथ ही इस ऐप को डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करने पर आपको पांच सौ रुपए का welcome bonus भी मिलेगा, जिसका इस्तेमाल आप स्टार पंटर पर गेम्स खेलने के लिए कर सकते हैं। तो इंतजार किस बात का कर रहे हैं, अभी डाउनलोड करें और पैसे कमाएं। चलिए देखते हैं अपना पांचवा अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से। आपको बताना चाहेंगे सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान रह चुके डेविड वार्नर ने यह हिंट किया है कि IPL दो हज़ार बाईस के मेगा ऑक्शन में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम केन विलियमसन को रिटेन करने वाले हैं और हो सकता है कि सनराइजर्स हैदराबाद की कप्तानी केन विलियमसन ही करते रहेंगे। जिस तरह से केन विलियमसन ने अपनी टीम को फाइनल मुकाबले तक पहुंचाया था न्यूजीलैंड को, उसी प्रदर्शन के बाद हैदराबाद की भी टीम को केन विलियमसन से काफी सारी उम्मीदें रहेंगे। डेविड वार्नर ने इंस्टाग्राम पर लिखा है कि भले ही वह हैदराबाद की टीम से जा रहे हैं, लेकिन वह चाहते हैं कि उनके दोस्त केन विलियमसन को हैदराबाद की टीम और हैदराबाद के फैंस उसी तरह से सपोर्ट करें जैसे उन्हें सपोर्ट करते थे। चलिए देखते हैं अपना छठा अपडेट। दोस्तों एक बड़ी अपडेट आ रही है भारत और न्यूजीलैंड के बीच होने वाले टी ट्वेंटी सीरीज को लेकर। वैसे न्यूजीलैंड की टीम कल पहुंच गए थे जयपुर अपने पहले टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए भारत के साथ और इसकी अपडेट हमने आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर कल ही दे दी थी। और न्यूजीलैंड की टीम की तरफ से खबर आ रही है कि टी ट्वेंटी सीरीज में केन विलियमसन नहीं खेलने वाले हैं और उनकी जगह पर टिम साउथी कप्तानी करेंगे तीनों मुकाबले में। विलियमसन नहीं खेलना चाह रहे हैं टी ट्वेंटी सीरीज क्योंकि वह कॉन्सेंट्रेट करना चाहते हैं आने वाले टेस्ट सीरीज पर जो भारत के साथ होगा और पहला टेस्ट मैच पच्चीस नवंबर को शुरू होगा। इसके साथ ही केन विलियमसन एल्बो इंजरी से भी ग्रस्त है, तो यह भी उनके नहीं खेलने के पीछे एक वजह रहने वाला है। चलिए देखते हैं अपना सातवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है मुंबई इंडियंस के खिलाड़ी हार्दिक पांड्या की तरफ से। हाल फिलहाल में हार्दिक पांड्या काफी ज्यादा सुर्खियों में थे क्योंकि उन्होंने पांच करोड़ की घड़ी पहनी थी, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा बवाल हो गया था। असल में हुआ क्या था कि हार्दिक पांड्या दुबई से वापस आ रहे थे, तब कस्टम डिपार्टमेंट ने हार्दिक पांड्या की दो घड़ी जिसकी कीमत लगभग पांच करोड़ बताई जा रही है, उससे भी ज्यादा हो सकता है, उसे सीज कर लिया है क्योंकि उस पर जो टैक्स होता है वह नहीं दिया गया था और इसके साथ ही जो इनवॉइस होता है और घड़ी का जो सीरियल नंबर होता है दोनों में अंतर था, जो कस्टम डिपार्टमेंट को गड़बड़ लग रहा था, तो उसे सीज कर लिया गया है। इसके साथ ही पिछले साल भी कृणाल पांड्या को इसी तरह से आईपीएल दो हज़ार बीस के बाद भारत आने पर कस्टम डिपार्टमेंट ने रोका था क्योंकि वह भी कुछ बहुत महंगे घड़ी और आइटम्स लाए थे जिसका टैक्स नहीं दिया गया था।
चलिए देखते हैं अपना आठवां अपडेट। दोस्तों यह अपडेट निकल कर आ रहा है कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाड़ी वेंकटेश अय्यर की तरफ से। आपको हमने पहले ही बताया है कि भारतीय मैनेजमेंट चाहते हैं वेंकटेश अय्यर को ग्रूम करना, उन्हें तैयार करना हार्दिक पांड्या के रिप्लेसमेंट के तौर पर। और वेंकटेश अय्यर ने खुद कहा है कि वह हर डिपार्टमेंट में अपने आप को बेहतर करना चाहते हैं, चाहे वह गेंदबाजी हो, फील्डिंग हो या तो फिर बैटिंग हो। इसके साथ ही कल उन्होंने स्टेटमेंट दिया है कि वह भारतीय टीम के लिए बेन स्टोक्स बनना चाहते हैं और बहुत ज्यादा चांस है कि कल के मुकाबले में वेंकटेश अय्यर आपको डेब्यू करते हुए दिखेंगे। तो दोस्तों यह थे आज की आईपीएल के बड़े अपडेट्स। ऐसे अपडेट्स आपके लिए हम टेलीग्राम चैनल पर भी लाते हैं, तो यदि आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।